Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर 14 की एक्सरसाइज 14.4 के क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 6 सॉल्व करेंगे। तो ये पूरी एक्सरसाइज रिलेटेड है हमारी मैथमेटिकल स्टेटमेंट से, जिसमें हमें एरर गिवन है और हमें सही आंसर इसका फाइंड आउट करना है। देखिए स्टूडेंट, जैसे कि question number 4, x plus two x plus three x is equal to five x हमें गिवन है। ठीक है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम लेफ्ट हैंड साइड को पिक करते हैं और चेक करते हैं कि इसको सोल्व करके क्या आंसर आ रहा है। तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड पिक की, x plus two x plus three x. अब सबसे पहले हमें ये चेक करना है क्या ये लाइक टर्म्स है, क्योंकि अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस में लाइक टर्म्स ही प्लस या माइनस किए जा सकते हैं। लाइक टर्म्स का मतलब है अगर आप इन टर्म्स को ध्यान से देखें तो इनके अंदर सेम वेरिएबल होना चाहिए। देखिए यहां भी x है, इसमें भी x है और यहां पर भी x है, तो वेरिएबल तो सेम है। उसके बाद इनकी पावर्स भी चेक करनी है। X की पावर वन, कोई पावर नहीं लिखी मतलब वन होती है। इधर भी x की पावर वन और इधर भी x की पावर वन, यानी कि ये तीनों ही टर्म्स लाइक टर्म्स है, same variable with same power. तो उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम इनको ऐड कर सकते हैं। अब देखिए ऐड किस तरीके से किया जाता है अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में। अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में जब आप टर्म्स को ऐड करते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो इनके कोएफिशिएंट्स ही प्लस या माइनस किए जाते हैं। तो देखिए कोएफिशिएंट मतलब x के साथ क्या है थ्री, तो ये x का कोएफिशिएंट थ्री, यहाँ x का कोएफिशिएंट टू और यहाँ x के साथ कुछ नहीं है मतलब क्या होता है वन। यानी कि अगर सिर्फ x लिखा है तो इसका मतलब इसके साथ वन मल्टीप्लाई होता है। जैसे x के साथ यहाँ थ्री मल्टीप्लाई है तभी इसको थ्री एक्स कहते हैं, x के साथ टू मल्टीप्लाई में है इसलिए इसको टू एक्स कहते हैं, तो यहाँ x के साथ वन है। ठीक है, तो इन सबके कोएफिशिएंट्स को प्लस कर देंगे, three plus two five, five plus one six और साथ में ये वेरिएबल यानी सिक्स एक्स। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर x plus two x plus three x को ऐड करेंगे तो three x plus two x five x, five x plus one x यानी सिक्स एक्स आएगा। जबकि हमें क्या गिवन था, हमें इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट में स्टूडेंट्स देखिए गिवन था x plus two x plus three x is equal to five x, लेकिन हमारा आंसर तो सिक्स एक्स आया, यानी ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट होगी। अब हम इसको किस तरीके से लिखेंगे, करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट जो है वो है x plus two x plus three x is equal to जो इसको सोल्व करके आंसर आया यानी सिक्स एक्स, ये करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट है। इनकरेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट ये वाली है जो हमें क्वेश्चन में गिवन है कि x plus two x plus three x is equal to five x होता है। ये आंसर इनकरेक्ट है, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, करेक्ट स्टेटमेंट ये वाली होगी। अब इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव में स्टूडेंट्स देखिए हमें गिवन है Five y plus two y plus y minus seven y is equal to zero. तो सबसे पहले हम एल एच एस को उठाते हैं, एल एच एस को पिक करेंगे, five y plus two y plus y minus seven y. अब इनको सोल्व करेंगे। तो पहले चेक करते हैं क्या ये लाइक टर्म्स है, तभी ये प्लस या माइनस हो सकते हैं। देखिए इसमें भी वाई है वेरिएबल, इसमें भी वाई है, यहाँ भी वाई है और यहाँ भी वाई है। यहाँ भी y की पावर वन, यहाँ भी y की पावर वन, इसमें भी y की पावर वन और इस टर्म में भी y की पावर वन, यानी ये लाइक टर्म्स है। अब हम इनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो पॉजिटिव टर्म्स थे हम उनको प्लस कर देते हैं। देखिए five y plus two y plus y, ये तीनों पॉजिटिव टर्म है और ये minus seven y negative term है, इसको बाद में सोल्व करेंगे। तो five plus two seven, seven plus one, क्योंकि इस वाई के साथ वन है, five plus two seven, seven plus one eight और साथ में ये वेरिएबल वाई, यानी five y plus two y यानी कि सेवन वाई, सेवन वाई में वन वाई ऐड करेंगे तो एट वाई आएगा, ये minus seven y as it is. अब ये पॉजिटिव टर्म है और ये नेगेटिव, और दोनों लाइक टर्म्स है, दोनों में वेरिएबल वाई है और वाई की वैल्यू या, पावर यहाँ भी वन है, यहाँ भी पावर वन है। तो अब ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, यानी इसमें से ये नेगेटिव यानी माइनस करा जाएगा इसको। तो एट वाई में से सेवन वाई माइनस करेंगे तो एट माइनस सेवन यानी कि वन, यहाँ पर वन लिखे या ना लिखे फर्क नहीं पड़ता, यानी ये इस तरीके से चल रहा है, एट माइनस सेवन वन आया और उसके साथ जो वेरिएबल होता है वो एज इट इज आ जाता है। तो वन वाई को हम वाई भी लिख सकते हैं, या सिंपली आप ये, ये भी कह सकते हैं स्टूडेंट्स कि एट वाई में से सेवन वाई माइनस करेंगे तो सिंपली वाई बच जाएगा। अब देखिए जब हमने five y plus two y plus y minus seven y को सोल्व किया तो वाई बचा, जबकि हमें क्या कहा गया था कि five y plus two y plus y minus seven y किसके इक्वल आना चाहिए, जीरो। तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट होगी। सही स्टेटमेंट देखिए किस तरीके से लिखी जाएगी। करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट जो हमें ये एल एच एस गिवन थी हमने वो लिखी, five y plus two y plus y minus seven y is equal to y, क्योंकि इसको सोल्व करके वाई आया तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट ये वाली होगी, five y plus two y plus y minus seven y is equal to zero, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। सही स्टेटमेंट ये वाली है। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में स्टूडेंट्स हमें गिवन है three x plus two x is equal to five x square. तो पहले तो हम चेक करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड उठाते हैं और देखते हैं कि उसका क्या आंसर आता है। Three x plus two x हमने एज इट इज लिखा। अब देखिए यहाँ भी वेरिएबल वाई है और सॉरी एक्स है और इसमें भी वेरिएबल x है, यानी ये दोनों टर्म, और इसके बाद इनकी पावर भी देखिए, x की पावर वन, x की पावर वन, तो ये दोनों ही टर्म्स क्या है, लाइक टर्म्स है और बीच में पॉजिटिव साइन है, इसका मतलब लाइक टर्म होने की वजह से हम इनको ऐड कर सकते हैं। तो three x plus two x add करेंगे तो फाइव एक्स आएगा, जबकि हमें क्या दिया गया था, three x plus two x is equal to five x square, जबकि three x plus two x को सोल्व करके फाइव एक्स स्क्वायर नहीं आ रहा बल्कि फाइव एक्स आ रहा है। तो करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या रहेगी, three x plus two x is equal to, ये जो आंसर आया है इसे सोल्व करके फाइव एक्स, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। Incorrect statement, incorrect mathematical statement ये वाली है कि three x plus two x is equal to five x square है, जबकि हमारा आंसर इसको सोल्व करके फाइव एक्स स्क्वायर नहीं आया, ये करेक्ट स्टेटमेंट है और ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.